लोगों को जाना होगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाके सिंपली एक ऐप सर्च करनी होगी gboard the Google keyboard. फिर इस ऐप को सिंपली ओपन करना है आपने आप अपने को और फिर इसे जो है इनपुट मेथड की तरह सिलेक्ट कर लेना है। gboard को सिलेक्ट कर लिया हम लोगों ने। चलिए तो ये अपना सिंपली सेटअप हो चुका है। अगर आपको कोई और परमिशन के लिए पूछे ये तो आप उस परमिशन को ग्रांट कर दीजिएगा। फिर अपने को फिर मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार आपकी जो है चैटिंग एक्सपीरियंस बहुत ही सिंपल होने वाली है। तो चलिए चलते हैं व्हाट्सएप पर। सिंपली मैं आपको एक मैसेज करके दिखाने वाला हूं जो कि बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। तो चलिए चलते हैं जूनियर ट्रैक के ग्रुप के अंदर। अगर आप इस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए इस ऐप के खास फीचर की बात करते हैं। तो ये अपना जो है इंटरफेस आ चुका है, मैंने इसे थोड़ा कस्टमाइज़ कर लिया है मेरे हिसाब से। ये अपना gboard जो है खुल चुका है। फिर अपने को जी बटन पे टैप करना है और सिंपली इस ट्रांसलेट वाले बटन को चूज़ करना है। फिर अपने को दो लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। पहली लैंग्वेज जो जिसमें हम लोग लिखना पसंद करेंगे, मैं अभी हिंदी में लिखना पसंद करूंगा, और दूसरी लैंग्वेज वो जिसमें हम लोग ट्रांसलेट करना चाहते हैं, हम जो कुछ भी लिख रहे हैं उसको। तो चलिए सिंपली मैंने इंग्लिश को सिलेक्ट कर लिया है और अब मैं ग्रुप में सिंपली मैसेज तो नहीं करूँगा बट लिख के दिखा देता हूँ आपको कि आ, कैसे ये ऐप वर्क करती है। तो चलिए लिख देता हूँ मैं, चलिए मैं लिखता हूँ। तो मैं लिख रहा हूँ कैसे हैं आप लोग। तो मैंने लिखा कैसे हैं आप लोग और अपना जो है ये ट्रांसलेट होके आ गया है हाउ आर यू गाइज. तो ये हमने सिंपली ट्रांसलेट कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने प्योर हिंदी में लिखा है और जो आउटपुट आया है वो प्योर इंग्लिश में आया है। तो आप रियल टाइम किसी के साथ चैट करना चाहते हैं तो इसके थ्रू कर सकते हैं, वो भी इंग्लिश में। तो हो गया ये एक एग्जाम्पल हो गया इंग्लिश का। तो अब चलिए हम लोग गुजराती में ट्रांसलेट करते हैं इसको। कैसे हैं तो ये आ गया। ये गुजराती मुझे पढ़नी नहीं आती, फिर भी इसका जो है रिजल्ट आ चुका है। अगर आप लोग गुजराती जानते हैं तो आप इसे पढ़ सकते हैं। तो ये हो गया अपना गुजराती में। तो अब चलिए एक और लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके इसे जो है हम लोग देख लेते हैं कि ये रियली में वर्किंग है या नहीं। तो हम लोग सिंपली इंडियन है तो मैं इसे किसी इंडियन लैंग्वेज में ही ट्रांसलेट करना होगा। चलिए तमिल में करते हैं। कैसे हैं आप लोग।
तो ये अपना सिंपली जो है तमिल के अंदर ट्रांसलेट हो चुका है। तो दोस्तों सिंपली ये ऐप बहुत ही कमाल की है। अगर आप अपने किसी दोस्त के साथ चैट कर रहे हैं तो इस ऐप से बढ़िया जो है चैटिंग के लिए कीबोर्ड और कोई हो ही नहीं सकता। मुझे लगता है कि यह वीडियो आपके लिए रियली हेल्पफुल रहा होगा। अगर रियल में हेल्पफुल रहा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जूनियर टेक को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ मेरे यूट्यूब चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उस पर जाके आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए और बहुत सारे वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो का एंड करते हैं। उम्मीद है कि एक बार फिर से मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।